कर लिए बच्चा बोल रहे हैं एट कर लीजिए कि अगरे ईजिए और अगरे चाई है दो उन्रेंगे अगरे श्टार्ट कर रहे हैं कि अग्यार आज जन्वरी हैं और इस वह मोवमेंट और इन्रशिय को लिकर आप तक यह देख चुकर बेसिक के किसको कहते हैं मौवमेंट इनर्शिया जादा है इसका मतलब उसमें जादा अपल लगेगा घुमाने के लिए कम से कम उसमें टॉप लगेगा इसको पीडिये बनाने के दोत नहीं है तो अराम से कोई भी तो हम कंटिन्यू करते आगे फिट से जो कल का हम जहां तक छोड़े थे एक सींपल एक रेक्टर लिए थे और उसका मोवमेंट इनर्शिया हम आगे करके दिखाएंगे इसलिए गुमाना मतलब कि पुछ चीज को घुमाने वाला को छीज इसको मैं से घुमाएंगे या ऐसे घुमाएंगे तो इसको कुछ भीव है इसको पीज़िस्द्विद्विद्व्द्व फिज़िद्व इस पर कोई आदमी चलेगा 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 तो जब पताय थे क्या पताय थे कोई पी एक बीव है तो इसका बेंडिंग क्या होगा बेंड बेंड होगा यह चीज जो है मेरा पार्ट इस साथी कोशिस करेगा पार्ट इसे की आपको रहे थे थे हैं तो जब इसे फोर्स लगेगा यह जिस तार से बैंड होगा तो यह इसको रोटेट करने के पुश्च करेगा तो हम तो हम जो डिजाइन करेंगे यह सोच के करेंगे कि यह बैंड जादा इसको पर लोड पड़ेंड नहीं अच्छा तो जब अलोड तो बैंड इसको बैंड करेंड इसका बीम बनिका कैसे यह वेंड इसे चाहां पर बैंड यू रोटेट यह जाइंड टूरॉट यह तो ड्राइग पर दिविश्च पढ़ाएगे था कि कहां पर बैंड नीं तो यह चीज रोटेट नहीं हो तो यह इसका फैक्टर डिपेंड करता इसके मोवमेंट ऑफ इनर्स के जैसे कोई ऑब्जक्त है कर रहा है जिसके मास के ज्यादा मास होगा मतलब ज्यादा इसको फोर्स चाहिए इसको लिनियर मोशन करने के लिए कम मास है तो कम फोर्स दे देंगे कर देगा को वेटिंग में एड़ कर दीजे ना पूल डाव एड़ यही तो है वेटिंग लिस्ट को यह लिस्ट तो क्या बात कर रहते हैं कि मोवमेंट ऑफ इनर्स से परपटी है गूल है अब मानों तुम्हारा वजन पचास केजी का है और किसी आदमी का वजन सो केजी है तो सो केजी वाले आदमी को घुमाने के लिए जादा फोर्स दाना पड़ेगा कि उसका अपना गून है उसका अपना प्रपटीज है सौर्ण मंडल क्या तुम हाथ उप्राइस किया जी क्या प्रप्रप्र हो तुमको अब नियू स्टूडेंट नियू का मतबद क्या मुझा अ मटला स्टूडे लें उसके बाद लैटरेल मेंडमिशन लिए ओ हैं सर्ट तो ठीक है वेल्कम स्वागा थे तुमारा लेकि प्रप्र आजायो क्योंकि सबस्टर बहुत चैप्टर तो ऐसा आगे निकल चुका है कि अब तुमको हमको नहीं लगता है कि समझने में तुको लहरा भी असानी लगता होगा कि इसारा सारा क्लास तुको बहुत बोर फिल करवाने वाला है समझ में आएगा नहीं अलो क्लास करो अगर प्रूश क्लास होता है करते हैं तो यहीं से लिए हम बात करें कि वाद को टेपिस कर बेंटिक मौशन इसके बाद को चीज़ा है कि कि का है इसा आवाद वाद आवाद और रिधी नार्जो 20 अगुद वरिंग सरांब लेटरल अंट्री से हैं सर्विया तुम लोग साव लेटरें ट्यू यही है कि फिजिकल क्लास होता थो तुम लोग के लिए आसानी होता अउनलाइन क्लास चरदा तो तुम लोग हम से दूर रहोगे जब college खुलेगा तो फिर आओगे हम से मिलोगे तो जहां तक होगा हम फिर तुमनों के लिए help मदद कर सकते हैं हम बस यही कर सकते हैं और online class बस हम दोनों mobile से ही जुड़वे रहेंगे जब तक online class चलेगा समस्या बहुत है समाधान बस इसका यही है खूब महरत कर सकते हो तो करो और हमसे अगर कुछ कर सकते हो contact तो कर सकते हो phone bell तुमको जो होगा तुमको बता सकते है फोन का प्रहाई कैसा होता है पकड़ सकते हो कैसे बहुत बढ़िया है नहीं तो बल्ला बल्ला ठीक है जल्दे से खुल जाए ताकि फिजिकल क्लास स्टार्ट होते कि जो निया बच्चा है उसके लिए कुछ हम कर सकें तक कि जो पीछे पढ़ा चुके हैं उसको फ़सा बता सकेंगे टाइम नहीं है तुम बार पर आते रहते हैं न चीज़ेंगों एडमी अडमीटे करते न जाए तो पहला चीज़ को हुने देखना कि एक बार समेरा कोई भी बोलें तो नहीं है रियल नार्जो अपने आपको यूट कर लो रियल मी नार्जो ट्वेंटी हां अब बन कर लो जिसको जब बात है सीखना है तो सीख सकते हो ठीक है राम से सीखो बात में जो डाउट हो हमसे पूछ सकते हो दो हमने इसका माना था अब इसका हम मुवर का मतलब हो गीया आप है आप ऑर वी विशाल कुमान मिन आप इसके। सब्सक्राइब में छोटा साइस्टीद है इसका दूरी तो इससे हम वाई मानिये। है उनके सब्सक्राइब ऐसे जतेक़ है सब्सक्राइब की जुछ फॉरी सब्सक्राइब नहीं कि ऑग्राइब ओपर कष्क्राइबえてैड और यह था सज्थ कर दो खुर्ष लेंगे कि वाई कोडिरेट केतना है यहां पर तो एक्स जीरो हो जाएगा इस मतर निखाए दिरेक्ट निखाए रहा है तो यह बिन्दू यह बिन्दू वाई एक्स के उपार से यह चोटा साल में हम एक्स से वाई के दूरी पिला गया है और इस यहां पर यह बिन्दू अलग है यह बिन्दू को दर्शा रहा है तो यह बिन्दू को मत एक समझ लेना यह बिद्द करहा गया यह दिवाई डिवाई मतल्ड श्मोल लेंग और दिवाई तो हमने ऐसा करके जो एंसर निकाले थी उसका एंसर था मोमेंट ओफ इनर्शिया यहां पर एक्स लिए जिए पर आपको दार्ट कर जिए हैं यह तो यह दिए दिए आपको दिखे तो यह संबल्ग में आजाए एक वर्टू क्योंकि एक्स है तुसका क्या था बी इसा हमने निकाला था पर तो याद कर लेना है इसको पॉपी में लिख के इसको याद कर लेना इसका मतलब यह होता है अब दूसरा हम लेंगे वाई एक्स इसके बाउत हम से इना ऐसा लिग दिए थ अब क्या करते हैं तो आप हमको लेना क्या थे वाई एक्स के बाउत हम बदलेंगे सबसे पर हम डस्तर उठाएं और उठाने के पार हम सबको मिटाएं जोखर एलेमेंट मेरा वहीं इलेमेंट को कोई बद्दाव नहीं होगा जो मेरा चीज है सब कुछ जो अबजेक्ट का को सेक्सिंस है वो मेरा वैसा ही नहेगा ठीक है अब हमें एक्स एक्सिस पर लेना वाई पर लेक्ट हम यह एक्सिस दो करेंगे यह यह एक्सिस हम यहां पर लिखें यह पहला उप्यू सब्सकारि कि सके आप्सिस के भाउट लेना आप उस एक्सिस के पार, फ़ेले उप्जट की योगी हुपर तो यह ऐघ्च सब्सक्राइब कर दिये और i आगे जाके यह बताएं कि यह बोट जो मेरा एरिया है यह कैसा सेमेट्रिकल है कि अन्सेमेट्रिकल है यह दो शब्द को हम सिमाल कर रहेंगे सेमेट्रिकल के मतल्ब होता है जिसको दो एकोवल भाग में बाटा जाता है तो इसे जो दो एकोवल भाग में बाटा जाता है दो एकोवल मास में नहीं दो एकोवल भाग में जैसा बट गया इसको बहुत है सेमेट्रिकल बोडी है कैसा यह एक होता है अंसेमेट्रिकल अनसेमेट्रिकल का मतल्ब हो गया जिसको दो एकोवल भाग में नहीं बाट सकते हैं उधारन लेलोस का उधारन जैसे माल लेतने यह मेरा है आधा रोटी है अब इसको सेमेटिकल है कि unsemetrical है, तो जवाब मिलेगा, दोठो, हां,ебping है और unsemetrical भी है, क्या है, देख लेते हैं, इसको कहिना है, जवाब होगा, यह रोटी को हम ऐसे, ऐसे बाट वेगे, तो equal भाग में बढ़ गिया, तो हां, यह symmetrical है, लेकिन अगर हम इसको ऐसे बढ़ना चानेंगे तो देखो कि रोटी हमारा आधा आधा एकुल पार्ट में नहीं बढ़ा तो हम यह कहेंगे कि वाई वाई एक्सिस से यह दो फाग में बढ़ गया तो यह सेमेट्रिकल है मतलब वाई वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में यह सेमेट्रिकल है लेकिन एक्स एक्स एक्सिस के रूप में यह अंसेमेट्रिकल बोडी है तो यह एक ऑबजट्स सेमेट्रिकल भी हो सकता है और अंसेमेट्रिकल भी हो सकता है यह निर्भर करता है कि किस एक्सिस से हम देख र लिए दोनों एक्सिस के रिस्पेक्ट में यह सेमेंटिकल है कैसे जब शुन एसे यहां जो इन बढ़ गया तो मतलब कि यह सब्सक्राइब ये it is semantical but in the case of the y x x axis just we draw at x axis तो हम ऐसे डो करते हैं तब भी जो बान में बढ़ जाता है इसका मतलत यह वाद से एसे तो यह हमारा भी semantical दोनों axis के respect में यह आधा रोटी स्यूंटिकल है वाई एक्सिस के साथ लेकिन एक्स एक्स एक्सिस से यह उसमें पड़ता है यह एक्सिस से नेकिकल है तो इसको और इसको और ज़े पर चलेंगे फिरहाल अभी हम लोग इसको देखेंगे हैं बहुत सब्सक्राइब करें तो इसलिए बड़ा बनाएंगे और समझ जाओगे तो तुम लोगों किताब इताब तो सब्सक्राइब करना है कि हम एक टीप ठीक तो वह फिर तो तो ति हम एसी के पहला मैं बिए इसी चीप गर्जाए तो तो हम एक इस चीप नहीं तो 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 जैसा सब्सक्राइब कर दिखा दिये तो अब यहां से इसकी तुरी कितनी होगी एक्स इसकी दूरी एक्स तो वाई एक्स से एक्स किसकी दूरी हो गया तो यह एक्स दूरी हो जाएगा है तो हमारे पार जो फॉर्मूला है वह क्या फॉर्मूला है फॉर्मूला है फॉर्मूला है फॉर्मूला जो बराबर इन्दी लेशन अब जो न्यान अबच आया है विक्रीकेशन नहीं समझता होगा तो इसका जम्मूला टिछ कराही कुछिन पाईंग्स विक्सां इंड्रीकेशन क्या होता मेरा है ठीक है तो बिना मैक गनीद का इसा नहीं होनेगा बहुत इंपूर चीज़ होता है इंप्रिगेशन इप्रिटिएशन तो यह होगे इप्रिगेशन लिमिट और हम लेगे एक्स का स्क्वाइब एंड इस्मोल एरिया यह माशूत्र हो गया तो अब यह एक्स है ठीक है यह एक्स भॉआ है तो अब इसको निए इसके रिए क्या क्या चाहिए तो मुझे इस दो चीज चाहिए पहले तो चाहिए एक्स की एक्स किया है तो एक्स वाई से चोटे से अलमेंट जो हम यह है उसकी दूरी अच्छा ऐसा नहीं है कि आप इस इधर बना सकता इस तो इधर भी बना सकते हो चूँँए ऐसा कुछ नहीं कि हाँ रिज़ से बनाये तो यहीं सब्सक्राइब जब जहां भी लेना है तो को वाई एक्सिस सही लेना तो एक्स तो ठीक है एक्स फोटे सेलेमेंट कमांड टैक्सी है अब है असल में की डी एक्या किया था दिये मतब एरिया ऑफ इस मोल स्ट्रीट हम सब्सक्राइब करें है डी ए डी का मतब यह मत समझना आखिर से बात करें यह डी डैप्थ है यह डी मतब स्मोल एलेमेंट ठीकिना स्मोल एलेमेंट उफ दी यह हो गिया एरिया ओफ कि इसने पावान इसका यह हो गोगुई मेरा बच्चा पावान वीडियो की बच्छा पावान वीडियो बता कहला उन्टर लियो Mr. Pawan हाँ तुम खेत बाहर गुमो तुम तुमको निकालना पड़ जाएगा पावण तुमको निकालना पड़ जाएगा पावण तुमको जाएगा लिए जो तो इसका एरिया हाँ हो और भी एक्ट को वह ये एलमेंट का हो जाएगा छोटास एलमेंट का ठीकनेश D X, Small D X और इसका जो नंबाई वो D के बराबर है ठीकने, D X इंटु D, तक इसका जो मान हो जागा मेरा D A का, वो हो जाएगा D, इंटु D X, अब यहांब तो D स्क्वार मत कर लेना D X, Small Element का लेंज है, और यह D यह वाज़ा D, इसका एरिया नहीं कर लेना अब इसको यहां पर रख दो, ठीक है ना अब लिमिट करना है, जो जो कहां से कहां, अब लिमिट करेंगे हम लोग, कहां से कहां तो इसका दो पार्ट, यह जो इसको दो भाल में बाट दिया है तो यहां से हो निकालेंगे तो यहां से यह निकालेंगे, तो यहां से रहे कि यहलें तक के लिए यह सब मुवम्मेंट है फ्रॉम जीरो से लेकर बी भाय टू का मुवम्मेंट हुएगा तो हुआँ अब यह हो जाएगा बी बाइटू ठीक है है और हाफ ले रहे हैं मुवम्मेंट हो गए और सवाल है कि आप पूरा कहा नहीं लेते हैं मतर सीधे यहां सिहां जैसा अगर करो तो इसका एंसाफ जगी चुंकि इंक डिए like करेंगे वह जिए। जिए। ऍसिंभाइब करत ब्क यह निगुत सनरे अधिक है। जाएगा। जवर संवेशत कि यह यह हिसां तो इस यह है यह cone 0 हो सब्सक्राइब इसका इंक दो दिया है अब एक्स इसक्वाइब ओके डी एक अले में होगे मेरा ये डी है और उसके बाद ये डी एक्स करो इसको बाद इसको बाद कर सकते हो तो करो अग्सक्वाइब आ कर सकते हो तो करो एक्स एक्सक्वाइब एंडी एक्स ठीक है यहां पे डी एक्स मतलब बहुत है तो अब इसको इंट्रिकेट्ट क्या आता है इंट्रिकेशन करने हैं तो इसको किस पार्ट को मिटाएंगे ओके चलो हो इंट्रिकेट्टिक दिसको इंट्रिकेट्ट्टिक डिन स्क्वाइक गएंडी आता है तो ही 59 इसका कितना आता है इसको मालूम है एक्स क्यूब बाई थी लिमिट जीरो से बी बाई तूर तीक रहें लीचे तीन है तो फाइनली मेरा जो मोमेंट ओप इनट्सिया वाई के अबाउट विनिकल गया वो डी इन्टू एक्स उसे जो यहां पर लिख रहें है तीक पावश्थी लिख रहें है तो तो नहीं तो इतना गए चीज बी बाई तू का क्यू वाई थी तो जो एक्स का मान मेरा वो बी बाई तू है मेरा प्लीज जुटा करो की स्क्रीन शॉट ले लोगे इसमें काड़ होते हैं जे पीजी में उसको फीडियो दिमने तो नहीं है कि बना के करोंगे एक राड़ को जाएंगे को एक राड़ का भेज जाकरो बस उतना ही चीज तो इसको ब्रेक करेंगे आब तो इस दो का पावर तीर है तो दो का पावर तीर के ताथ ओके और आठ गुना तीर ये नीचे का तीर है आठ है तो चोबिस जूबिस अ को टैंड है ये मोवमेंट ऊफिर से नीकला अधह पार्ट का पूरा कितना पूरा ये अच्छन कितना हो जागा वो नीकल दो से गुना करेंगे इसको मब्लोग है तो फाइनली मोवमेंट ओफिर से नीकल जाएगा य य एक्स का कि दो तो पुना करेंगे ओक को को से गुना करेंगे दो से गुना करेंगे बी डी त्यू बाई ट्वाइटी फॉर तो चोबिस को काट दिये दो से आ गया बारा तो फाइनली मेरा जो एक्वेशन आया मोव्मेंट ऑफ इनर्चिया एंपाउट वाइवाई एक्सिस के वो निकला वी डी त्यू कि सौरी यहाँ पर बी बी वो जाएगा तो अब सवाल प्याद कैसे किया जा रहा है यह जो आप explorer ना यह कि चिसको खाट रहा है ये एक्सिस से रहें को नहीं को दो V का पावर टीक भलत अब कि अ इसको काटेगा उसका पावन नुक्ति रिख तरीगा है इसको याद किया जाकता है तक करेंगे तो इस साथ शेफ को निकानना पड़ता है वह माँ पी दिखाएंगे एग्जांपल धिरक शथा के एग्जांपल धिरक यहां पर पित करेंगे है जेसे तो उनको दे लेंगे भाई किसका मोंमेंट और इनर्ट्सिया निकालो यह ती शेप धी टी टी टीफो टाइड़न टीफो टेक्मोंडियर तो यह तो अब करें क्या ची तो हम लोगे हादम पर दो तो जोब बाउब में बाठ रहें है यह बन गया इस तरह का शेप आज यह बन तो जो इसका एंसर होगा, वो इसी का एंसर होगा, फिर इसका निकालेंगे, तो अलग-अलग निकालेंगे, यही होगा, मोमेंट विनेर्स अपकोजिट सेक्षन, तो यह होगे इस्टेंडर, अब आते हैं, अब तुमसे एक कोशन तुमसे पूछे हम ऑपजेक्टिव में, एक कोशन लिखने जा रहे हैं, उसको पढ़ना, जवाब देना के जवाब क्या है, ठीक है, तो सर को मिटा रहें बोल पे, हलो सर, सर, बी और बी का क्यों लिखे होगा, डी होगा ना सर, यहां सर, नीचे टू स करते हैं, चोबिस का मिटा रहे हैं, यहां पिटी होगा, बैरी उसके मतलब तुम पढ़ गया होगा, इसको लिखो, ठीक है, इसको लिखो कि हाँ, इतना हम समझे है, इतना ही काफी है, इतना बहुत है तुम्हाने लिए, इसको तो हम जादा नहीं करेंगे, थोड़ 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 पहाएंगे, यहां यह समझने आगे है, बसका पी, इसको फिल्ज के एक अब्जेक्टिव देंगे, काम खतम आज का होगी है, कोटा पूरा, अलाजू फी निया टॉपिक लेके आएंगे, फिर इसमें दोनों एक्सिस का सेम ही रिजल्ट आ रहा है यहां यहां बी का पावर क्यु है, यहां बी का पावर क्यू है नहीं दिखा? जब आप देटीव पॉश्टन पर लिखने जा रहे हैं जब आप दर पता होगा या नहीं बोलोगे तो तुम आपने पॉप्टिक मालो क्या इसका इसका होता है वह में ऑप जब देने जा रहे हैं सबस्क्राइब आप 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 इसे निखेंगे मॉमेंट ओफ इनर्षिया को आप आप मॉमेंट आप इनर्षिया बलता प्रेश्का प्रेश्क लिक्तलिक लिक्तलिक हैं झाल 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 जो बताओ सोच के इसका इंसर क्या होगा सबका पावर फोर है ठीक है इसका पावर फोर है यहां पर फिरी है यहां पर फिरी है तो जो अभी प्रहाइम उसके अब्जेक्टित दिये हैं तो इसका सही जवाब क्या होगा तर बी नंबर होगा तर बी नंबर होगा इसका इसका सही जवाब होगा और बी दोनों यह सर क्योंकि साइड का नेम सिर्फ चेंज बाकी सब डामेंशन तुछ से में आप क्यूंकि यहां पर तो एंक्वार है ना कि इस कोई क्या होता है कि जिसका चारों भूजां सेमों अब इस कोशन तुम सी फसाया है असल मैंसा कुछ जैसा कभी ने पूछता पूछेगा यह अगर कोई ए मानेगा इसका मतलब वो यह सोच रहा है कि यह स्कॉाइड का सारा बूजा क्या होगा भी भी मानेगा इसका जारा लुजा जो है क्या है यह इसको मान लिया है जो आई आई यह वह था ना में प्लीपी ना तो अलग अलग है मतलब कि जब जो और कि अजुक्त होगा हुआ यह जो दूं कर लोगा ने अब बी का मतब हो गया कि अगर ऐसी भी का अगर लुषा प्सकार। आधा याधा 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 याधा? इसादा याधा? अगर वाल दुब बाल दूश्द का तो यह भी भी सखब्सक्राइब तो अगर हम रोग इस इस एक्सिस को यह का तो इसका फॉर्म रहा है तो यहां पर बीडी अलग अलग तो चुछ क्या बीडी से मी हो गया बीडी से डीडी से तो यहां पर मेरा बी और दी का पावर फोर यह यह बीक पावर फोर यह यह बीक पावर फोर सेम यहीं क्या होगा एक पावर फोर बाइट यहां पे तीन था यहां पे एक दोनों पराबर हो गया तो क्या हो गया मेरा बीक पावर फोर यानि एक पावर फोर यह कर देंगे यही है इसका हमारा कंदीश ठीशी दोनों कमांद हो सब्सक्राइब हो जाएगा तो यह एक स्क्राइब है और चारों बूजा मेरा एक के बराबर है इसका एंसर हो जाएगा मेरा तो मौवमेंट इस एक्स और दोनों मेरा एक यह था मेरा तुम्हारा क्या बोलते हैं मौवमेंट इस यह दोनों में कोई भी एक हो सकता है डिपेंड करता है किसके एक्सिस के बाउट जा रहा है प्लस एक चीज़ अगर एक्जाम में यह कॉम्पर्टिशन में एक रेक्टिंगर शेक्स तुमको दे रहा है बस प्रेशन आगो क्लास किता मुखना है इसको ए माल लिए इसको मॉंग ए इसको मॉंग ए यह यह हो गया यह ए वोगया एक हमात्ब इसका इस बताओ की मोवमेंट ओफ इनटिया आई तो इसको यह काता इक है तो जवाब होगा यह काटा इसका जवाब होगा एक हावार थीरी किसको नहीं काता और अगर बोलें जिसको बोलों की एकाटा वाई-एकसिस के माउन्ट होगा तो नहीं हो जाएगा किसको यह कट रा एक्सिस एल को एल का पावर क्यों किसको ने काटा ए तो वह सिंफल ए हो जागा वाइल बंग दोनों पराबर है तो एक पराबर हो जाएगा बतलब यहां पर क्या वलगा को है केस के लिए तो ए और ल ब्रावर होगा और एंसर होगा यह भी हो सकता है नहीं तो एल का क्लावर फोल भाई तो खतम कर रहे हैं ऐसे बहुत जी सोच के मारते की बताएं ना तो लिखने की जा बूले के नहीं है लिखे नहीं है आप जो लिखें ना वको को पी में उतार रहा अटार लो इससे वो तरह एड़ी टाइम आये ना तो पॉलिज आप किताब तक पर इस्व कम जो करवाज शुक्टे हो ओ किताब में सब कुछ है कि न बस हम समझाना चाहने कैसे इसको बनाया गया है क्या होता कि किताब पर होगे होता है टाइम लगएगा को बाता दिये अ especially content तो बना लो ने तो फिर यहां पर बढ़ते चले जाओ तो तुमारी आसानी हो जाएगा कोशिद करो दर बैठे बैठे कि ये ट्रैंगल शेप कैसे मुवम्मेंट निखाए तो फुस पर पढ़के देखो फिर क्लास में बताएंगे तो बहुत असानी हो जाएगा फिकल दो थियोरम को में डिसकुस करेंगे एक पैलर थियोरम एक पर्पेंडिकुल थियोरम का हम कल य कि तो कुछ समस्या कुछा माने के लिए जर बताएंगे पड़ रहा है इस स्कुर लिखें उसका नीचे क्या पुछे बाबू कि तरु पावर दिखाने दे रहा है ये पावार आप अहां सरु दोनों बताएं ये फोर है ये फोर है जी सर अ तो ये बहुत बढ़ा है कि अगला कुछ साल का भी निकालेगा तो तैयारी जब अपना अच्छा होगा तो ये बहुत तैयारी अपने आपको बहुत अच्छा लोगो इससे बहुत पूशन पूछता है तो इससे जदी प्रात्ना करो कि अगलेज खूले और फिजिकल में आ जाए ताकि तो फेस तो फेस परणने का मजा ही हलाग होता कि कुछ को बहुत सा एक्स्प्रेमेंट करके दिखाते हैं इसमें तुम एक्सक्रमेटर के दिखाते हैं लेकिन वीडियो में कुछ होगा नहीं वाएपास ओके ठीक हैं तो इसके शोट यहाँ से हम को जोगे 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 कोई बीए हमसे सेंड कर दिये सेर ठीक है। है एक है कोछ झाल